माले वालों ने भी मांगा है दस सीट, कांग्रेस भी मांग रही है दस सीट, तो अब वो लोग तय करेंगे कि, कि कौन कितनी सीटों पर लड़ेगा।
हम्म, हम्म। लेकिन लेकिन ये भी सामने आ रहा है कि अमित शाह
लेकिन जीतन राम मांझी ने अगर पाँच सीट का डिमांड कर दिया तब वो सियासी सौदा होने लगा। चाहे कुछ भी हो जाए, पार्टी का वजूद खत्म नहीं होने देंगे। और ये साबित किया है हमने कि लाख तमाम थपेड़ों के बाद भी कई आंधियाँ, कई तूफान हम लोगों को गिराने की कोशिश करते रह गए, लेकिन हम लोगों ने पार्टी के अस्तित्व से समझौता करने का कोई प्रश्न ही नहीं है। हमने ये तो नहीं, हमने ये हमारा
nitish kumar जी का जो nitish kumar जी का जो प्यार है Jitanram Manjhi के प्रति वो अब वो खत्म हो गया।
अब ये तो उनको तय करना होगा। हमने ये तो नहीं कहा था कि हम nitish kumar जी के साथ या किसी जी के साथ हम इस बिना पर रहेंगे कि हमारी पार्टी का अस्तित्व ही तुम समाप्त कर दो। Bihar की सियासत के लिए एक दलित नेता जो Bihar का मुख्यमंत्री रह चुका हो, Bihar में कितने मुख्यमंत्री अभी जिंदा हैं जो मुख्यमंत्री पद पर रहे, चार पांच हो गए गिनती से। और उसमें अगर किसी को आप इस, इस रूप में इग्नोर कर रहे हैं, खास करके जो मंत्रिमंडल का सदस्य है उसको अगर कोई इग्नोर कर रहा है, तो इससे दुर्भाग्यपूर्ण सियासत क्या होगा।
एक अब
हमारी इज्जत की परवाह कोई ना करे, हम अपनी इज्जत बचाना। और Jitanram Manjhi का यूएसपी अगर रहा है तो बस केवल एक चीज़ रहा है, स्वाभिमान से समझौता नहीं, प्रतिष्ठा से खिलवाड़ नहीं। ये बचाते आए हैं और बचाते रहेंगे। और कैसे दलित की इज्जत रहेगी, कैसे इज्जत बढ़ेगी, इसकी चिंता Jitanram Manjhi पर कोई छोड़ दे, इसकी चिंता करने की आवश्यकता।
मतलब दो और हैं।
हम किसके साथ जाएंगे, चिराग पासवान अब, अब, के साथ हमारी क्या बात होगी, हम कैसे, सब लोग एक हो जाएगा, दलित का नेता सब लड़ाई रहेगा। दलित को लड़ाओ, दलित को नहीं नहीं दलित दलित को लड़ाते रहो और अपना कुर्सी का मजा लेते रहो।
अच्छा, यानी कि यानी कि दलित हम लोग भूल जाएंगे। यानी आप देख रहे हैं Live Bihar में आपके साथ रूपम। देखिए, हम के खेमे में बहुत पहले से ही यह हलचल चल रहा था, कयास लगाए जा रहे थे, जिस तरह से पांच सीटों की मांग कर रहे थे Jitanram Manjhi, उसी समय से यह कयास लगा, लगाए जा रहे थे कि क्या Jitanram Manjhi नरेंद्र मोदी से मिलेंगे, यानी कि एनडीए का साथ देने वाले हैं। यह कब से यह बातें चल रही थी, हम में आखिर क्या कुछ हो रहा था। अमित शाह से भी मुलाकातें हुई और अमित शाह से मुलाकात होने के बाद ही कुछ दिनों के बाद ही यह फैसला लिया गया। आखिर ये, यही एक सवाल है हमारे जहन में और हम लगातार आपको यह खबरें दिखाते आ रहे हैं। शुरू से ही हम आपको बताते आ रहे हैं कि कुछ न कुछ तो बातें चल रही है हम में, Jitanram Manjhi के मन में कुछ न कुछ तो चल रहा है, क्या एनडीए के साथ वो मिलने वाले हैं। और कई बार हमने यह सवाल भी किए, श्याम सुंदर जी, हमने यह सवाल आपसे पहले भी किए थे और पहले भी मेरा इंटरव्यू था, उसमें भी मैं यही आपसे सवाल कर रही थी कि क्या आप लोग बीजेपी के साथ मिलने वाले हैं।
जी
कब से यह चल रहा था आप लोगों के मन में, जो अब जाकर सामने आया है, मंत्री जी इस्तीफा दे दिए।
देखिए, हम लोग के यहाँ देहात में एक कहावत है कि कलाल का बेटा अगर भूखों मरेगा तो उसको लोग कहेगा कि शराब पी के ही हो रहा है।
हम भूख से छटपटाएंगे तो लोग कहेगा कि शराब पी करके वो नशे में है। आप लोग के साथ दिक्कत है, मीडिया के साथ भी दिक्कत है, भाई माफ़ करिएगा। और जो बड़े सियासतदान हैं उनके साथ तो है ही है कि गरीब का, दलित का कोई नेता अगर कोई सैद्धांतिक बात भी करेगा, कोई उसूल की बात भी करेगा, कोई सच बात भी करेगा, तो उसको लोग सियासी समझौते और सियासी उठापटक और सियासी अपने लाभ हानि से लोगों को जोड़ दिया जाता है। कौन सा ऐसा बयान है Jitanram Manjhi जी का जिसका कि बेअर्थ है, जिसका अर्थ नहीं है? सीटों का डिमांड हमने कोई महागठबंधन के प्लेटफॉर्म पे किया क्या? अब हम अपनी पार्टी के राष्ट्रीय परिषद की बैठक में कार्यकर्ताओं को संबोधित कर रहे हैं, वहाँ कार्यकर्ताओं की तरफ से डिमांड आ रहा है और उसको संबोधित करते हुए अगर नेता
उसके बाद भी santosh suman जी, उसके बाद भी यहाँ पटना में आकर मीडिया के सामने वो बोले थे पांच सीटों का।
हाँ तो माले वाले, माले वालों ने भी मांगा है दस सीट, कांग्रेस भी मांग रही है दस सीट, तो अब वो लोग तय करेंगे कि, कि कौन कितनी सीटों पर लड़ेगा।
लेकिन, लेकिन ये भी सामने आ रहा है कि अमित शाह,
लेकिन Jitanram Manjhi ने अगर पांच सीट का डिमांड कर दिया तब वो सियासी सौदा होने लगा।
लेकिन ये भी सामने आ रहा है कि अमित शाह से मुलाकातें, मुलाकात हुई और मुलाकात होने के बाद इस तरह के आप लोग, अ, मतलब कदम उठा रहे हैं। गवर्नर बनने की भी सुन रहे हैं कि Jitanram Manjhi जी गवर्नर बनाए जाएंगे।
तो अमित शाह तो अमित शाह जी जदयू वाले को बोले कि लोगों को कहो कि पार्टी का मैंने विलय करा दें। अमित शाह जी के इशारे पर पार्टी के विलय की बात हो रही है। हमारी पार्टी के विलय की बात आखिर कहाँ से आ गई और किन कारणों से आई? क्या दलित का कोई नेता, गरीब का कोई नेता अब Bihar में पार्टी भी नहीं चला सकता है? यही सबसे बड़ा, देखिए, लोगों के आंखों का जो कांटा बने हुए हैं Jitanram Manjhi, वो कारण है कि वो सच बोलते हैं और आंखों में आंखें डालकर बोलते हैं। वो गठबंधन की परवाह करके, सत्ता की परवाह करके, मंत्री पद की परवाह करके, और तो और जिस आदमी ने मुख्यमंत्री पद की परवाह नहीं की, उस आदमी के बारे में अगर लोग सियासी, अ, मतलब सौदेबाजी की बात करते हैं तो हमें तो हद लगता है।
तो क्या आप लोगों को ये कहा गया कि भाई आप लोग विलय कर दीजिए, अगर नहीं विलय कर सकते हैं तो पार्टी से इस्तीफा दीजिए, मतलब पार्टी छोड़ दीजिए?
ये तो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने अपने पीसी में बताया ही कि दबाव था कि आप पार्टी का विलय कर दीजिए, लेकिन मंत्री पद तो छोड़ दीजिए, कुछ भी छोड़ना पड़ेगा उसके लिए हम सब तैयार हैं। हमारे नेता से लेकर एक जब हमारे अंतिम पायदान तक जो हमारे लोग जुड़े हैं, जो हमारे कार्यकर्ता हैं, हम लोग सब तैयार हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए पार्टी का वजूद खत्म नहीं होने देंगे। और ये साबित किया है हमने कि लाख तमाम थपेड़ों के बाद भी कई आंधियाँ, कई तूफान हम लोगों को गिराने की कोशिश करते रह गए, लेकिन हम लोगों ने पार्टी के अस्तित्व से समझौता करने का कोई प्रश्न ही नहीं है।
उपेंद्र कुशवाहा एक ट्वीट करके लिख रहे हैं कि भाई, अ, एक ईंटा खिसकना काफ़ी है किसी की इमारत को गिरने के लिए, तो वो ईंटा आप लोग हैं?
अब ये तो इमारत को तय करना होगा कि वो अपने आधार की ईंटों को सुरक्षित रखना चाहता है या फिर आधार को खिसका करके और मुंडेर पर कुछ और कलाकृतियाँ को वो अपना बनाना चाहता है, तो उसको तय करना होगा।
क्या आप लोगों में पहले से ये चल नहीं रहा है एनडीए के साथ जाने की बात?
कहाँ से बात चल रही है? कहीं तो ऐसा कोई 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 प्लेट आप मीडिया
लेकिन कुछ तस्वीरें जो है वो मोहन जी, श्याम सुंदर जी, कुछ तस्वीरें जो हैं कुछ न कुछ बयां जरूर करती है। अगर उपेंद्र कुशवाहा की हम बात ले लें तो वहाँ पर भी उपेंद्र कुशवाहा की तस्वीरें जो हैं वो बीजेपी के साथ है या उसके बाद वो बीजेपी से मिलने चले गए। ये आप लोग कहते हैं मीडिया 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 कुछ भी बोल देती है, लेकिन मीडिया जो देखती है वही बोलती है।
क्या हमारे क्या हम
वही चीज़ हम भी कर रहे हैं। बीजेपी वाले के साथ मांझी जी की भी तस्वीरें देख रही हैं।
देखिए, मैं उपेंद्र मैं उपेंद्र कुशवाहा जी की बात नहीं करूंगा, लेकिन जिन सवालों को आप लोग उठा रहे हैं, हम भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष से कभी मिले, हम भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष से कभी मिले, हमारे नेता की मुलाकात, राष्ट्रीय अध्यक्ष की मुलाकात कभी क्या आपने नरेंद्र मोदी जी के साथ देखा, क्या अमित शाह जी के साथ देखा? Jitanram Manjhi जी की जो मुलाकात है राष्ट्रपति के साथ मिलने को, अगर आप कोई कोई अगर सियासी सौदेबाजी कहता है, अगर राष्ट्रपति को भी आप सियासत से जोड़ के रखते हैं, राष्ट्रपति और राज्यपाल से मिलने पर अगर बंदिश है, और वो बंदिश किसके लिए है? जो गरीब दलित की पार्टी बनाकर चला रहा है, जो गरीब है, जो दलित है, उसके ऊपर आप तमाम बंदिशों को लगा देते हैं। तो राष्ट्रपति से मिलना, राज्यपाल से मिलना, अगर किसी को लगता है कि ये गठबंधन के हिसाब से तय होगा, तो हम तो कहेंगे कि लोकतंत्र पर ये आघात है।
अच्छा श्याम सुंदर जी, हमारा दो सवाल है। जिस तरह से आपने ही उस बार बयान दिया था, उस आप कह रहे थे कि कब तक आखिर मांझी परिवार कब तक त्याग करे, हम के लोग कब तक त्याग करें, हमेशा हम ही क्यों त्याग करें।
जी।
दूसरा, आपने ये कहा था कि हम लोग चाहे कुछ भी हो जाए nitish kumar का साथ नहीं छोड़ने वाले हैं, तो क्या nitish kumar का साथ
नहीं, हमने nitish kumar का साथ आज भी नहीं छोड़ा है, लेकिन लेकिन हम आपके साथ, हम किसी के साथ, आप चैनल के साथ आप रहना चाहते हैं, लेकिन अगर चैनल आपको नहीं रखना चाहेगा तो आप कैसे रहेंगे?
आगे भी नहीं छोड़िएगा?
अगर आपके चैनल वाले ही आपको नहीं रखना चाहेंगे रिपोर्टर के तौर पर, तो आप उस चैनल में रहकर क्या करेंगे, हमको बता दें।
यानी कि अब nitish kumar जी का जो nitish kumar जी का जो प्यार है Jitanram Manjhi के प्रति वो अब वो खत्म हो गया।
हमने ये तो नहीं, हमने ये हमारा अब ये तो उनको तय करना होगा। हमने ये तो नहीं कहा था कि हम nitish kumar जी के साथ या किसी जी के साथ हम इस बिना पर रहेंगे कि हमारी पार्टी का अस्तित्व ही तुम समाप्त कर दो।
तो क्या एनडीए के साथ जाएगी ये हम पार्टी? क्या एनडीए के साथ जाएगी, उस पार्टी के साथ जाएगी जिसके खिलाफ वो ये कहते नजर आ रही थी कि भाई मंदिर में जाने के बाद वो मंदिर धुलाया गया, तो क्या उस पार्टी में जाएगी?
देखिए, मंदिर कोई भारतीय जनता पार्टी का पेटेंट है क्या? मंदिर का भारतीय जनता पार्टी से क्या मतलब है, या मंदिर का एनडीए से क्या मतलब है?
देखिए, सामाजिक व्यवस्था को जो हजारों साल की कहीं ना कहीं जो कुरीतियां हैं उसके खिलाफ बोलने से कोई सबसे दिक्कत है कि हर बात को हम लोग सियासत से जोड़ देते हैं। सामाजिक कुरीति को भी सियासत से जोड़ना और उसको लेकर के किसी पार्टी का एक पेटेंट, हिंदुत्व का पेटेंट अगर आप भारतीय जनता पार्टी को देते हैं तो ये तो और दुर्भाग्य है ना। हिंदू कितने हिंदू हैं इस देश में? भारतीय जनता पार्टी नहीं नहीं मेरे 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 बात का मेरे बात को आप इतना पे पहले बताइए कि भा, भारत में कितने हिंदू निवास करते हैं और भारतीय जनता पार्टी को कितना वोट आता है, बाकी जो हिंदू है उसका पेटेंट कौन लेगा?
कुछ ऐसे भी लोग हैं जो भारतीय जनता पार्टी के लोग जो जीभ काटने की बात कहे थे।
जैसे ही हिंदुत्व की बात, हिंदू की बात, मंदिर की बात, तो उसको केवल भारतीय जनता पार्टी से जोड़ देना। कल भी अभी हमारे नेता ने कहा और आज हम कहते हैं, मूल बात देखिए जी क्या है, हिंदुइज्म से ज़्यादा खराब है कास्टिज्म। और कास्टिज्म की आड़ में जिस तरह से खास करके तब भी हजारों साल पहले भी दलितों को यही तो कराया गया ना कि दलितों को कभी कोई बड़ा चीज़ करने का अधिकार नहीं, पहले वेद पढ़ने का अधिकार नहीं था, आज राजनीति करने का अधिकार नहीं है। आपको किसी न किसी की चरण बंदगी करनी पड़ेगी, हमको जी हुजूर करके किसी से टिकट लेना पड़ेगा, हमको सियासत करने के लिए किसी न किसी की दरबारी करनी पड़ेगी। तो ये तो व्यवस्था बदली है, उस व्यवस्था में दलितों का हालात क्या बदला है ये महत्वपूर्ण है ना।
अच्छा, गवर्नर पद की जो बात हो रही है,
केवल दलितों की बात करना और उसको उसके अधिकार से वंचित रखना, उसको चेहरा नहीं बनने देना, किसी को नेता नहीं बनने देना।
अच्छा, वैसे पार्टी वैसे पार्टी जहां पर यह भी सुनने को आ रहा है कि भाई गवर्नर पद का मतलब लोभ दी प्रलोभन दिया जा रहा है कि हम गवर्नर आपको बनाएंगे, दूसरी तरफ उसी पार्टी से यह भी कहा गया था कि भाई जीभ काटने की बात कही गई थी, तो क्या उस पार्टी में Jitanram Manjhi जाना पसंद करेंगे?
देखिए, गरीब अगर कुछ बात करेगा तो उसको प्रलोभन से, जो लोभ से जोड़ दीजिए, लालच से जोड़ दीजिए, ऐसे जोड़ दीजिए कि उसकी बात ही खत्म हो जाए। गवर्नर कौन बना रहा है? मीडिया बनाएगा कि ये जो लोग बोल रहे हैं वो बनाएगा? भारत सरकार से कोई प्रस्ताव आया है?
अच्छा, ये बात सच नहीं है।
ये बात तो सबसे चल रही है जब से हम देख रहे हैं कि मांझी जी मुख्यमंत्री की कुर्सी से हटे हैं और उसके बाद वो अपना जो राजनीतिक उनका कद बढ़ता है, तो उसमें तो छः साल से हम लोग सुन रहे हैं कि गवर्नर बन रहे हैं। और मांझी साहब ने कई बार कहा है, अभी भी उनके हड्डी में इतनी ताकत है कि वो एक्टिव राजनीति कर सकें। और अगर गवर्नर बनना, राज्यसभा जाना, मंत्री बनना, तो भाई जो ये बात बोलते हैं वही लोग तो पहले पद छोड़ देना।
और वो जीत वो जीभ काटने की वाली बात जो है, जो उस पार्टी से बोल,
कौन लोग हैं जो कुर्सी नहीं, उसको तो भारतीय जनता पार्टी ने कब का पार्टी से निकाल दिया था।
फिर वो पार्टी में तो थे, वो होली होली खेले थे जब ये केस को जो जीते थे तब,
अब वो भारतीय कौन है हम लोग जानते भी नहीं, कौन किसका, आप लोग छोटा मोटा ये सब बात करते हैं ना।
मतलब इग्नोर करते हैं आप।
ना हमारा एनडीए में जाने का कोई बात है, ना भारतीय जनता पार्टी के साथ कोई समझौते की बात है। अब आप लोग अपनी बात हम लोगों के मुंह में डलवा देते हैं।
लेकिन आप आपकी आपकी बात से आ रहा है, पता चला आप बोल रहे हैं कि उसे तो भारतीय जनता पार्टी निकाल दिया था, फिर कह रहे हैं
नहीं, निकाल ही दिया था उस समय। देखिए, आप लोग इसको पहले देखिए, जिस समय की बात है हम लोग एनडीए के ही पार्ट थे।
हम्म,
जिस समय वो वो बयान की बात है हम उसको इग्नोर नहीं कर रहे हैं। जिस समय उस बयान की बात है हम लोग एनडीए के पार्ट थे और उस समय भारतीय जनता पार्टी ने निश्चित रूप से 24 घंटा भी नहीं लगा था।
हम्म,
वो ब, वो ब, कहाँ कौन बीजेपी में है हम लोग को नहीं पता, बीजेपी की बात वो जाने, देखा जाएगा कौन है।
फिर तो वो बीजेपी में ही है।
अब सब देखिए, हम किसी पर टिप्पणी नहीं करते हैं, लेकिन किसी को तुलना, किसी की तुलना करिए तो उसके स्तर से तुलना करिए।
चलिए।
मांझी जी का जो कद है, मांझी जी की तुलना अब आप किससे कर रहे हैं हमको नहीं समझ में आता।
हम्म, मैं उनसे तुलना नहीं करी, मैं उस पार्टी से तुलना करी हूँ। आखिर उस पार्टी के द्वारा बोला गया था।
कौन सी पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष, पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष, पार्टी के संवैधानिक पदों पर बैठे लोग, प्रदेश अध्यक्ष, इन लोगों की बातों का महत्व होता है ना। अब पार्टी में तो 10 लाख, 15 लाख, 50 लाख, 1 करोड़, कितने कार्यकर्ता, कितने मेंबर हैं।
श्याम सुंदर जी, अब आप लोगों का सुर बहुत ही बदला, आज के इंटरव्यू में पता चल रहा है आपके सुर काफी बदले नजर आ रहे हैं बीजेपी के लिए। एक सवाल और है मेरा, तेईस तारीख को, तेईस तारीख को आपको बैठक में बुलाया नहीं गया।
नहीं, फिर देखिए, फिर आप देखिए, हम इसको नहीं, पहले इसको हम काटेंगे, हम इसको काटेंगे। आप अपनी बात को मेरे जुबान से न कहलवाएं।
अच्छा।
सुर बदला, आप जिन, देखिए, कोई भी बात है, कोई भी जवाब है, वो परिस्थिति जन्य और आप किन, किस परिस्थिति में उस सवाल को कर रहे हैं उसके अनुसार जवाब दिया जाता है।
हम्म, अच्छा।
कल भी वो सुर था, आज भी वो सुर है। दलितों के हक के लिए, दलितों के अ, समाज में उसको सम्मान मिले, इसलिए आज भी हम उसी मुखरता के साथ हैं।
अच्छा, तेईस तारीख के लिस्ट में आप लोगों की नाम नहीं थी, Jitanram Manjhi की बैठक में नाम नहीं थी।
ये तो दुर्भाग्य है ना, ये तो दुर्भाग्य है। अगर नाम नहीं था तो आप बताइए ये अच्छा था कि बुरा था, हम कुछ नहीं इस पर बोलेंगे। Bihar की सियासत के लिए एक दलित नेता जो Bihar का मुख्यमंत्री रह चुका हो, Bihar में कितने मुख्यमंत्री अभी जिंदा हैं जो मुख्यमंत्री पद पर रहे, 4-5 हो गए गिनती से। और उसमें अगर किसी को आप इस, इस रूप में इग्नोर कर रहे हैं, खास करके जो मंत्रिमंडल का सदस्य है उसको अगर कोई इग्नोर कर रहा है, तो इससे दुर्भाग्यपूर्ण सियासत क्या होगा।
एक अब एक लास्ट सवाल है कि जो बातें सामने आ रही है कि एनडीए के साथ जा, जाने की बात कि Jitanram Manjhi भी वहां पर पहुंचेंगे, अब चिराग पासवान जो हैं वो भी शायद एनडीए के साथ मिलने वाले हैं, तो दलित का नेता दोनों कहे जाते हैं कि भाई Jitanram Manjhi भी दलित के नेता है, उधर से वो भी चिराग पासवान के दलित के नेता भाई, तो दोनों लोग वहाँ पर जा रहे हैं, तो आखिर किससे ज़्यादा मतलब ये तवज्जो दिया जाएगा? हालांकि आरजेडी तो कह रही है कि भले ही Jitanram Manjhi उधर चले जाएं लेकिन इज्जत नहीं मिलने वाली है।
अब छोड़िए ना, हमारी इज्जत की परवाह कोई ना करे, हम अपनी इज्जत बचाना। और Jitanram Manjhi का यूएसपी अगर रहा है तो बस केवल एक चीज़ रहा है, स्वाभिमान से समझौता नहीं, प्रतिष्ठा से खिलवाड़ नहीं। ये बचाते आए हैं और बचाते रहेंगे। और कैसे दलित की इज्जत रहेगी, कैसे इज्जत बढ़ेगी, इसकी चिंता Jitanram Manjhi पर कोई छोड़ दे, इसकी चिंता करने की आवश्यकता नहीं।
मतलब दो ऑप्शन लेकर चला जा रहा है भाई, दलित के नेता इधर चिराग पास चिराग पासवान भी उधर है, इधर आप हैं।
हमारा ऑप्शन दूसरा कोई तय करेगा, ये हम न तय करें। हम किसके साथ जाएंगे, चिराग पासवान अब, अब, के साथ हमारी क्या बात होगी, हम कैसे, सब लोग एक हो जाएगा, दलित का नेता सब लड़ाई रहेगा। दलित को लड़ाओ, दलित को नहीं नहीं दलित दलित को लड़ाते रहो और अपना कुर्सी का मजा लेते रहो।
अच्छा, यानी कि यानी कि दलित हम लोग मिल जाएंगे, यानी कि जो सामने में,
क्यों दलित को लड़ा के भिड़ा के सब रखना चाहते हैं, पहले ये तो बताए ना।
यानी कि चिराग पासवान से मिलेंगे आप लोग।
नहीं नहीं, हमारा अस्तित्व चिराग पासवान के विरुद्ध खड़ा हुआ है, चिराग पासवान का अस्तित्व हमारे विरुद्ध खड़ा हुआ है। जिनका अस्तित्व एक दूसरे के विरुद्ध खड़ा हुआ है, देश में वैसे राजनीतिक समझौते हो रहे हैं और यहाँ पर अभी कुछ मामला भी नहीं है और चिराग पासवान को हमारे सामने लाके खड़ा कर दिया जा रहा है। सवाल चिराग पासवान मुख्यमंत्री हैं, चिराग पासवान सियासत के ड्राइविंग सीट पे है अभी Bihar. Bihar को कैसे जो सामूहिक नेतृत्व की बात ये लोग करते हैं, जो भी करते हैं, तो हम उस पर ना बात करेंगे। दलित लड़ा क्यों रहेगा, हमको तो यही नहीं पता चलता है।
चलिए, हम के प्रवक्ता श्याम सुंदर जी हमारे साथ जुड़े हुए थे और आप देख ही रहे होंगे, सुन ही रहे होंगे। पहले भी मैं इनका इंटरव्यू ली थी, अभी कुछ दिन पहले ही मेरा इंटरव्यू आप देख सकते हैं, उसमें इनका जो बयान था, जो इनका बोलने का तरीका था, चाहे बीजेपी के हो के आ, लिए हो या जदयू के लिए हो, काफ़ी अलग था। और आज का बयान आप सुनिएगा, आपको साफ पता चल जाएगा कि पहले से ही कुछ इन लोगों के बीच में हो रहा था। हालांकि ये भनक नहीं लगने दे रहे थे, लेकिन पहले से ही कयास लगाए जा रहे थे और लगातार हम इस पे इंटरव्यू ले रहे थे कि क्या Jitanram Manjhi bjp के साथ मिलने जा रहे हैं।
सर नहीं है, एक इंटरव्यू चल रहा था आपका फोन। बारह नंबर, बारह नंबर प्रवक्ता कैसे
देखिए, ये जो कहा जा रहा है कि बीजेपी छोटे-छोटे कुनबे को तोड़-तोड़ कर, छोटे-छोटे कुनबे को एकत्र करके अपने साथ मिलाएगी और उसके बाद जो प्रहार होगा महागठबंधन पे, वो देखने वाली बात होगी।
प्रवक्ता कैसे?
चलिए, अभी के लिए इतना ही, बने रहें आप Live Bihar के साथ। धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।